हलो फ्रेंड्स आज मैं आपको काली मिर्च के पौधों के बारे में बताने वाली हूँ काली मिर्च की खेती प्रयाप्त बरसा तथा आधरता वाले आधर उसने कटिवंध्य शेत्रों में की जाती है इसकी खेती 20 डिग्री उत्तर और दक्षिन अक्षांस के दर्मियान समुद्र तर्ट से 1500 मिटर तक की उचाई पर सफलता पुर्वक की जाती है ये जो आपको पौधा दिख रहा है वो काली मिर्च का बेल है जो पेडों के सहारे उपर की और चड़ता है और फलता है काली मिर्च के पौधे तुराई के लिए लगभग 6 महिने से 7 महिने में तयार हो जाते हैं काली मिर्च के फल लगभग 90 प्रतिसत पक जाने पर उसके स्पाइक्स को हम काट सकते हैं आमतर पर काली मिर्च के फलों की कटाई नवंबर महीने से शुरू होकर मार्च महीने तर चलती है भारत में 99% काली मिर्च की खेती केरल में होती है और इसी के साथ करनाटा, तमिलाडू और महरास्ट के कोंकन इलाटे में इसकी खेती की जाती है काली मिर्च खाने से सेहत को बहुत फायदे मिलते हैं इससे हमारा पाचन सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम बेहतर होता है सर्दी जुकाम से रहत मिलता है ओरल हेल्थ के लिए भी लावकारी है अगर हमारे दात और मसूडों में खराबी है, प्रॉब्लेम है तो अगर हम काली मिर्च का सेवन डेली करते हैं तो हमारा यह प्रॉब्लम सॉल्व होता है वेट लॉस में भी सहायक होता है काली मिर्च जोडों के दर्द से भी हमें रहत दिलाता है इतना ही नहीं, साथ ही इंफेक्शन से भी बचाव होता है अतर आपसे अनुरोध है कि आप अपने भोजन में डेली काली मिर्च का सेवन जरूर करें इससे आपका सेहत बेहतर होगा और बहुत सारी बिमारियों से आपको छुटकारा मिलेगा